नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP ANM भर्ती 2022 में कट ऑफ को लेकर के बात करेंगे इस वीडियो में। पिछले वीडियो में हमें कट ऑफ को लेकर के बात करना था, लेकिन आपने देखा होगा लास्ट में एक फ़ोन कॉल्स आया हमारा और उसमें जो है ऑटोमेटिकली जो है वीडियो फिर वो सेव हो जाता है वहीं पे। तो फिर हमने सोचा कि उतनी मेहनत हो गई थी, जो कमेंट्स हमने आप सभी के देखे थे हमने उतना ही अपलोड कर दिया था, बट थंबनेल में वो लिखा हुआ था कि कट ऑफ, तो हमने आप सभी को सॉरी भी बोला था और कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में हम कट ऑफ को लेकर के ही केवल बात करेंगे। तीन पॉइंट्स यहाँ पर है, अगर आप प्लीज़ अगर थोड़ा सा आप सपोर्ट करें, मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि ये तीनों पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला ये है कि एफिडेविट वाला आज ऐसे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमसे हमने फोटोकॉपी दिया है। आप हमें एक बात बताइए आप लोग कि जब हम वीडियो कोई भी बताते हैं आप पूरा सुनते ही नहीं हैं, या फिर वीडियो आप स्किप कर देते हैं, या फिर आप अपने मन से करते हैं, या फिर आप कहीं का कुछ सुन के आप करते हैं। जब हमने आपसे कह दिया कि एफिडेविट आपको ओरिजिनल ही देना होता है, एफिडेविट कभी भी फोटोकॉपी मान्य नहीं होता है, तो फिर आप फोटोकॉपी दे के क्यों चले आए आप? अभी आपको अपना जो क्यू आर कोड वाला डिजिटल अनुभव प्रमाण पत्र था वो आपको फोटोकॉपी देनी थी, तो वो कुछ लोग ओरिजिनल देके चले आए। टेंथ का, ट्वेल्थ का, ए एन एम का, ये सभी आपको फोटोकॉपी देनी उनकी है स्वप्रमाणित करके। वहाँ पे अगर आप ओरिजिनल दे देंगे तो क्या मतलब है? तो जो डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल देने हैं, जैसे जो चारों प्रपत्र हो गए, भरा हुआ सात पेजेस का, स्वघोषणा पत्र हो गया, ये सभी जैसा भरा है आपने वही देना था, उसकी फ़ोटोकॉपी नहीं देनी थी। कुछ लोगों ने उसकी फ़ोटोकॉपी जमा कर दी है, तो उसको आप घर रख के क्या करेंगे? कौन सा काम में आपके आएगा इन फ्यूचर, या एफिडेविट आपके किस काम में आएगा? आप खुद से भी अगर आप सोचेंगे थोड़ा सा ना व्यवहारिक होकर कि ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करने होते हैं, जिसके लिए आपने लिखवाया ये डॉक्यूमेंट्स वहीं पर जमा हो जाए तो ठीक है, क्योंकि फिर आपका कोई काम उसकी अब अनुभव हो गया या फिर जो भी और बाकी डॉक्यूमेंट्स है वो आपके आगे भी काम आएंगे, ठीक है। तो जिन लोगों से कोई भी गलती आपके प्रपत्र में हुई है, आप लोग अट्ठारह को जा कर के एप्लीकेशन के साथ में वो आप प्रपत्र ज़रूर दे दीजिएगा, क्योंकि आप देखेंगे कुछ जो रीचेक होगा, रीचेक में लगभग जो है सबका चेक नहीं होता है, रीचेक में उतने ही लोगों का डॉक्यूमेंट्स लगभग चेक होता है जिनमें कोई दिक्कत होती है, या फिर वहाँ पर आयोग को डिसीजन लेना होता है, या कुछ ऐसे उसमें चीज़ें होती हैं जिस पर आयोग ने कोई गाइडलाइंस जारी नहीं की होती है, ठीक है। तो रीचेक होगा और उसमें फिर आपको दिक्कत हो सकती है। इसलिए जो भी आपके पास समय, समझ लीजिए आज सोलह सत्रह दो दिन का समय है और अट्ठारह को हर हाल में, आज का भी समय लगभग बीत चुका है, एक दिन का समय बचा है, एक दिन में हर हाल में जो कुछ भी आपकी कमियां हैं उन्हें आप जानते हैं अच्छे से। कोई भी आपसे अब जो प्रपत्र जमा करना था, प्रपत्र पे आप सिग्नेचर करना भूल गए हो, बिना सिग्नेचर के वो प्रपत्र वैलिड कैसे होगा आपका कि किसने भर के दिया है वो प्रपत्र? आपके किसी ने भर दिया वो दिक्कत नहीं है, लेकिन सिग्नेचर आपकी होनी चाहिए उस पर। इसी तरह से सभी फोटोकॉपीज आपने सौ, कोई भी आपको कमी लगे या फिर आप देखेंगे वहाँ पर रिमार्क में, या फिर आप देखेंगे कि उस पर कुछ गोला बना दिया हो किसी, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा सा आइडिया लगना चाहिए अपने स्तर से। और थोड़ा बहुत तो मनमानी किया गया है, कभी कुछ कभी कुछ, कभी निवास नहीं लिए, कभी निवास ले रहे हैं, कभी कुछ कभी कुछ, ठीक है, जबकि निवास हमेशा लेना चाहिए उनको शुरू से ही। और भले ही आपके जाति पर ई डब्ल्यू एस पर होता है वो एड्रेस, उससे मतलब नहीं होता है, निवास बनवाया कि क्यों जाता है फिर किस लिए, तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं। और तीसरा यहाँ पर देख लीजिए रिजल्ट को लेकर लेकर के रिजल्ट आपका जो है 25 जून के आसपास रिजल्ट आपका घोषित किया जा सकता है। 25 जून के बाद कभी भी, 25 को आए, 26 को आए, 27 को, 28 को, 30 जून या 30 जून से पहले पहले आपका रिजल्ट घोषित हो जाना है। चलिए अब सीधे हम बात करते हैं यहाँ पर कट ऑफ पर। देखिए ओवरलैपिंग की जो प्रक्रिया होती है, अनरिजर्व या फिर ओपन कैटेगरी की जो सीटें होती हैं, इसमें प्रावधान ये होता है कि जो भी रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी, देखिए यहाँ पर मैं ईडब्ल्यूएस हमने नहीं बोला है क्योंकि पहले ईडब्ल्यूएस था नहीं, तो जो ओवरलैपिंग का प्रावधान है आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए कि ऐसे सभी कैंडिडेट्स जो अनरिजर्व या ओपन कैटेगरी की क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, जैसे एज हो गया, आयु, इसी तरह से जो अन्य जो क्राइटेरिया उसको फुलफिल करते हैं, साथ ही साथ मेरिट में आते हैं इनके। जैसे मान लीजिए कि अनरिजर्व की मेरिट जा रही है सपोज that 45 या 44 और आप ओबीसी से हैं, आपका नंबर है 47, तो आप ऑटोमेटिकली आप जाएंगे उसमें सेलेक्ट होंगे। आप भले ही अपने कैटेगरी के हैं, आपका जाति प्रमाण पत्र भी बिल्कुल सही है, तो भी आपकी मेरिट अच्छी है तो आप जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आपको चयन दे दिया जाएगा। या फिर जिनके जाति प्रमाण पत्र वैलिड नहीं थे उनको भी जनरल कैटेगरी में काउंट करते हुए जनरल की यानी अनरिजर्व की मेरिट पर ही उनको फाइट कराया जाएगा। ईडब्ल्यूएस का बिल्कुल भी क्लियर नहीं हो पा रहा है, हालांकि ये भी एक तरह से आरक्षित आरक्षण हो गया दस प्रतिशत का सामान्य वर्ग के इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, तो थोड़ा सा इसके लिए हमें धैर्य पेशेंस रखना होगा। और अभी तक जितनी जगह भी मेरिट जा रही है ईडब्ल्यूएस की वो कम जा रही है, और एएनएम में ईडब्ल्यूएस की जो मेरिट होगी वो एससी के आसपास रहेगी या फिर एससी से भी कम जा सकती है। जनरल और ओबीसी की जो कट ऑफ होगी लगभग सेम जाने वाली है। इसके अलावा ST, freedom fighter, ex service man का भी आपको बताएंगे। पीएच की कोई अलग से कट ऑफ नहीं बननी है। पीएच के जितने भी अभ्यर्थी हैं, कैंडिडेट हैं, तो आप ये ध्यान रखें कि दूसरी आपकी कैटेगरी कौन सी है, मतलब ओबीसी आप हैं, एससी आप हैं, एसटी आप हैं, या जनरल आप हैं, या आप ईडब्ल्यूएस हैं, तो आप उस कैटेगरी की जो कट ऑफ होगी वो कट ऑफ आपके लिए होगी। पीएच के से, से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है क्योंकि पीएच की कोई सीट नहीं है इस भर्ती में। इस भर्ती में फ्रीडम फाइटर, एक्स सर्विसमैन की सीट है, महिला आरक्षण होना नहीं क्योंकि टोटल सीट्स महिलाओं की है, बाकी जनरल की सीट है, ओबीसी की सीट है, एससी एसटी की सीट है, ईडब्ल्यूएस की सीट है 921, इसी प्रकार से, ठीक है। और वीडियो को आप लोग प्लीज़ सभी लोग लाइक कर दिया करिए, और ऑथेंटिक जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती है। अब आप चाहे उसमें स्किप करते हो वीडियो देखने में, या फिर वो चीज़ें अगर आपको पहले से पता हो अच्छे से, आप बिल्कुल श्योर हैं अपने स्तर से, तो कोई दिक्कत नहीं है। अदरवाइज़ कोई भी आप छोटी सी गलती मत करिएगा जिसकी वजह से आपके डीबी में कोई भी समस्या आए इन फ्यूचर।
चलिए यहाँ पर देख लीजिए, जनरल के लिए फोर्टी प्लस माइनस, प्लस मतलब हो गया फोर्टी से ज़्यादा, चाहे एक नंबर ज़्यादा, चाहे दो नंबर ज़्यादा, चाहे तीन नंबर ज़्यादा, और हो सकता है कि फोर्टी से भी मेरिट कम आ जाए। और कुछ कैटेगरी ऐसी है, देखिए कोई भी मिनिमम, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये मिनिमम पासिंग, वो जो आप बता रहे हैं वो कुछ और आप बता रहे हैं, किसी और के रिलेवेंट है। UPSSSC की जैसे ये भर्ती आपकी चल रही है, यहाँ पर कोई मिनिमम पास, कोई मिनिमम नंबर का कोई क्राइटेरिया नहीं है। सीटें खाली अगर रह जाती हैं या फिर सीटें अगर उपलब्ध हैं तो कम नंबर अगर के अगर कैंडिडेट है तो उनका भी सिलेक्शन उस पद पर हो सकता है जो जिस कैटेगरी के हैं। जैसे मान लीजिए कोई यहाँ पर एक्स सर्विस मैन के हैं, वहाँ पर सीटें खाली उनकी जाती अगर हैं, आप देखेंगे फ्रीडम फाइटर या फिर एक्स सर्विस मैन किसी एक में सीटें ज़्यादा हैं और किसी एक में सीटें कम हैं, जिसमें सीटें ज़्यादा हैं उसमें कैंडिडेट्स कम हैं। अगर वहाँ पे सीटें खाली रह जाती हैं तो फिर जितने भी जो लोग भी हैं इस भर्ती में जिनके डीबी बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं उनका सिलेक्शन हो जाएगा उन पदों पर, भले ही उनके नंबर कितने भी हो। आप देखेंगे कि एक नंबर वालों एक नंबर वालों का भी सिलेक्शन होगा, ऐसा लोग बता रहे होंगे, तो ऐसा पॉसिबल है। तो फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन में जितने भी कैंडिडेट्स हैं, अगर आपका डीबी अच्छे से क्लियर हो गया तो आप सभी का जो है सिलेक्शन हो जाना है इस भर्ती में। बहुत रेयर केस है कि कोई बचे इसमें, अदरवाइज हो सकता है कि सीटें खाली रह जाएं। एसटी कैटेगरी में अगर देखा जाए तो एसटी कैटेगरी में भी संभावना लगभग कुछ उसी प्रकार से बन रही है कि लगभग यहाँ पर सबका सिलेक्शन हो जाना है, लगभग सबका, बहुत कम लोग यहाँ पर बचेंगे। ओबीसी का भी आप मान के चलिए कि 39 प्लस माइनस, मैं केवल एक नंबर का डिफरेंस कर रहा हूँ, जनरल से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, 39 प्लस माइनस आप मान के चलिए। ईडब्ल्यूएस में 35 प्लस माइनस दोनों, और इसी तरह से एससी में भी आप 35 plus minus. At the conclusion क्या समझ में आया आपको कि जनरल की जो कट ऑफ है 40 से माइनस भी हो सकता है, हालांकि चांस कम रहेंगे, और 40 से ज़्यादा भी जा सकता है। 40 के अगर आप आसपास है, चाहे नंबर 40 से आपके कम हो या फिर ज़्यादा हो, आपको उम्मीद रखना है। कोई अगर ये कह रहा है कि नहीं 50 55 इतना जाएगा, तो जब रिजल्ट आएगा तो आप खुद देख लेंगे। ओबीसी का 39 प्लस माइनस 39 से अगर एक दो नंबर या थोड़ा नंबर कम है या फिर ज़्यादा है तो आपको पूरी उम्मीद रखना चाहिए। ईडब्ल्यूएस में 35 प्लस माइनस, एससी में ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है ना, ये ऐसा है कि ऐसा ना हो कि ईडब्ल्यूएस में भी जो है लगभग सबका हो जाए, कुछ 100 200 300 को छोड़ करके, क्योंकि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो है जितनी सीटें हैं और जितने लोग मिले हैं अभी तक, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स में कमियां हैं, या तो डॉक्यूमेंट्स बाद के बने हैं या फिर फॉर्म में अप्लाई करना भूल गए हम, ये सारी चीज़ें इसमें दिक्कतें इसमें आ रही हैं। तो 35 से कम जाने के चांस बहुत ज़्यादा है ई डब्ल्यू एस में, ज़्यादा होने के चांस बहुत कम है। एस सी में 35 प्लस माइनस दोनों हो सकता है। मतलब जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी में जितना हमने आपको बोला है 35, ओबीसी का 39, जनरल का 40, इससे ऊपर मेरिट जाने के चांस ज़्यादा है। बट जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक रिजल्ट कम या ज़्यादा, मेरिट कम या ज़्यादा जो हम आप, हमने आपको एक्सपेक्टेड यहाँ पे बता दिया है उससे कम भी जा सकता है और उससे ज़्यादा भी जा सकता है।